फिलाल रुक करेंगे चौमू नगरपालिका का जहां पर मदगर्ना फिलाल जारी है और मदगर्ना के तहट यहां पर परिणामू का आना भी शुरू हो चुका है सुभा नौ बजे से मदगर्ना की प्रक्रिया जारी है चौमू नगरपालिका जुनाव के तहट और वार्ड नमर एक की बात करें तो सुभा जब नतीज़ आए कॉंग्रेस के रमेश चंदर सेनी यहां से विज़ाई रहे भाजपा के मनोश दुमावत को साथ मतोस से उन्होंने हराया साथ ही आपको बता दे कि चौमो के वार्ड नमर दो से जब रिजल्स आए तो भाजपा के बाबुलाल सेनी यहां पर संतुष्ट होते नजर आए जीत यहां पर उन्होंने दर्स की जहां कॉंग्रेस की चीतरमल को 94 मतोस से परास्त उन्होंने किया इसके लावा चौमो के वार्ड नमर तीन से जब नतीजे सामने आए कौंग्रेस की ममता चौथ भी उसमें बज़ए रही और भाजपा की मंजू देवी को 127 मतोस से उन्होंने हराया तो फिलहाल मत करना जो है वो जारी है चौमो के 45 वार्डों के लिए जो मत करना है वो जारी है पहले चौमो में 35 वार्ड हुआ करते थी लेकिन परिसमन के बाद में 45 वार्ड वो बन चुके है जहां से जिस प्रकार की कुछ देर पहले की जो अपडेट थी उसके अंदर कॉंग्रेस यहां पर बढ़त बनाती हुई नजर आ रही है जब सुभा में सबसे पहले 9 बज़े मत करना शुरू हुई वार्ड नमर एक से लेकर के वार्ड नमर पांच तक के जब नतीजे घोशित हुए तो शुरूआती दौर में ही शुरूआती राउंड में ही कॉंग्रेस ने बढ़त बनाई वहां पर और पांच वार्डो में से चार वार्डो पर अपनी जो जीत है वो यहां पर कॉंग्र इस निकायम की एक वार्ट्स लेकर के शुरुवाती राउंड में भारतिय जरता पाठी को संतुष्ट होना पराज। पूरी हो चुकी है और लगातार कॉंग्रेस अपनी बनाए हुए है बड़त बरकरार है बीस में से तेरे वोर्ड कॉंग्रेस ने अपने कपजे में कर लिये है तो वहीं बीजेपी केवल पाच वोर्ड ले पाई है तो वहीं दोपन निर्दली है पुल मिला करके 14 राउंड की मतगर्ना के बाद का परिणाम में विस्तार से दर्शकों को बताना चाहूंगा वार्ड नमर 16 में सीधी टकर कॉंग्रेस और बीजेपी के लिच में थी काटे का टकर प्यापत देखने को मिला है इस तकर में कॉंग्रेस के महंदर लामा ने जीत दर्श की है 449 मत उन्हें मिले हैं तो इन्होंने बीजेपी के गुलापचन जाट को राया है वार्ड नमर 17 की बात करें तो यहां पर रोचक मुकाबला था चार पांच लोग इसमें वार्ड में थे तो यहां पर संतोष की संतोष ने जीत दर्श की है 235 मत इन्होंने लिए बिलकुल रोचक मुकाबला यहां पर देखने को मिला सीताराम जीतरवाल कोंगरेस के पृत्याशी को 456 मत मिले हैं तो वहीं बीजेपी के अश्चोकुमार गोरा को 449 मत मिले हैं जी वोड नमर 19 की बात करें तो यहां पर अन्मान सहाई नतवारिया कोंगरेस के पृत्याश प्रत्याशी मुकेश कुमार सज्द नहीं आपर जीत दर्ज की है 382 मत इने हासिल हुए है तो वहीं कॉंग्रेस के प्रत्याशी को 235 मत यहां पर मिले है कुल मिला करके चोमू के 45 वोड में से 20 की काउंटिंग पूरी हो चुकी है 20 में 13 में कॉंग्रेस ने अपना कपजा जमा लिया है तो वहीं बीजेपी यहां पर फिचरती जारी है तिर्फ 5 सीटे ले पाई है तो वहीं 2 सीटों पर निर्दलियों ने बाजी मारी है चुलिया अशिश बहुत शुक्रिया तमाम चानकारी के लिए तो चौमू से अगर बात हम करें तो यहां पर कॉंग्रेस की जो बढ़त है वो बरकरार है और भारती जनता पाची को मात्र पाच सीटों से 20 वाडों में से अब तक संतुष्ट होना पड़ा